दोस्तों हम सब को पता है कि जो अलोविरा होता है, इसके हमारी स्किंट पर बहुत ज़ादा बेनीफिट्स लेखने को मिलते हैं यह स्किन को कलीन करता है, स्किन में मॉश्टर बना कि रखता है और अगर अगर आप इसकिन में ब्लैकेट्स हैं या कोई दाग दब्बे हैं तो यह उसको भी दीरे-दीरे ठीक कर देता है तो दोस्तो कुछ नाइं पहले वाउस किन साइस ने एक ऐलोविरा पील ओफ मास्क रिलीज किया है और इस वीडियो में हम उसका रिवीव करेंगे और आपको बताएंगे कि क्या यह पील ओफ मास्क आपके लिए सही रहेगा या फिर नहीं और दोस्तो साथ ही आपको बताना चाहूंगा कि यह जो अलोविरा पील ओफ मास्क है यह मैंने खुद ओनलाइन इंपर्चेस किया है कि मैंने अलोविरा मास्क यूज़ करके देखना था इसलिए मैंने इसको ओनली पर्चेस किया पर्चेस कि पैकजिंग पर तो यह जो पील ओफ मास्क जिसको मैं थोड़ी देरिकली रख देता हूँ सकते और अगर मैं देखकर सकते हुँ निकिए अप सारीं पर इस निस्तिड होती है और तो में लिखा हुआ है not happy so अगर आप इनके किसी प्रेक्ट के बारे में satisfy ना हो तो आप यहां से इनको contact कर सकते हूं यहां पर सारी contact information listed होती है तोल फ्री number email address social media links तो आप जैसे चाहों इनको contact कर सकते हूं और अच्छी chemicals यूज नहीं किये गए ज्योंकि काफी अच्छी बात है और यहां पर लिस्टेड है dermatologically tested बात करते हैं इसकी quantity की वह है 100 ml प्राइस की बात कर लेते हैं तो यहां पर जो मापी प्रैस लिस्टेड है 349 रुपीज लेकिन अगर आप इसको online प्रचेस करते हो तो यह काफी discounted price पे मिल जाएगा और नीचे वीडियो डिस्क्रिशन में आपको इसका लिंक भी दिया जाएगा और दिखने में यह जो पील aloe vera plant के साथ तो मुझे दोनों में से इस पील ओफ मास्क की जो खुश्पू है वो ज़्यादा अच्छी लगी जोस्तों अब हम बात करते हैं इस aloe vera mask के effect के बारे में इस mask के साथ आपको जो strip दी जाती है उसकी मदद से इसको यूज करना काफी असान बन जाता है तो आप इसको असानी से अपने पूरे face पे spreader कर सकते हो और इसको यूज करना ऐसे है जैसे आप aloe vera gel को यूज कर रहे करना हो जाएगा कि जिस जल् değiş आप के बाल हैँ वहां पे से apply अपने नहीं करना होता है और इसके left LOVE करसय जाओ तो आप इसका nap भी अफलाई कर सकते हो और फिर 10 मिन頭 तक इक easily dry हो जाएगा आप हास lang गाख' पर चेक करना चाहो तो छेक भी घर सकते हो और जैसे अपने down से up-se से यह असानी से निकलाएगा लेकिन अगर यह बालों ने एरिया पे लग जाता है तो वहाँ से यह से निकालना काफी मुश्किल हो जाता है तो यह इतना भी इस्ट्रॉंग नहीं होता है यह आपके बालों को यह लगा गर देता है और यह वाइट उसको भी मुझा कर देगा लेकिन अगर आप चाहते हूं कि स्किन से blackheads को ये remove करें यहां फिर स्किन पर जो दाग दब्बे हैं उसको ये मिटाए तो वो effect है इससे देखने को नहीं मिलेगा तो यहां पर question आता है कि जो charcoal peel of mask होता है क्या वो इस alvira mask से ज़्यादा अच्छा रहता है तो देखें जो charcoal peel of mask है no doubt उसे आपको ज़्यादा deeply cleaning effect मिल जाता है जिस आपकी skin को काफी अंदर तक clean कर देता है जिससे जो blackheads उगरा होते हैं वो सारे निकलाती है लेकिन यह जो mask है यह थोड़ा skin friendly है तो no doubt यह आपकी skin में moisture को लॉक करके रखेगा skin में जो भी dead cells लगे होंगे उसको भी remove कर देगा skin को smooth and glowing effect भी provide करेगा लेकिन जादा deeply effect वो यह प्रवाइडर नहीं करगा और दोस्तों वैसे तो इस face mask को use करने के बाद आपको किसी moisturizer की ज़रूरत नहीं पड़ती लेकिन अगर आपके गर पे aloe vera gel पड़ी है अब उसको use कर सकते हो जो अपके skin में थोड़ा बहुत moisture गया होगा वो वापेस आ जाएगा और यह जो face mask है यह basically all type of skin suitable है लेकिन फुरी मेरी documentation रहेगी कि आप इसे use करने से पहले छोड़ा सा patch test ज़रूरा कर लिजी तो अगर आपके skin में कोई irritation आती है यह redness होती है तो फिर आपको इसका use नहीं करना तो फिर आपको इसका use नहीं करना तो फिर आपको इसका की ingredients की उपर तो इसका main ingredient होता है aloe vera और इसके लावा इसमें hyaluronic acid और प्रो विटेमिन B5E मिल जाता है जोगकि skin में monster को lock करके रखते हैं skin को काफी अची nourishment भी provide करते हैं और skin में bright and glowing effect provided करेंगे और दोस्तों कि मैं अपनी बात करूँ कि मुझे यह aloe vera mask कैसा लगा to be honest मुझे यह mask काफी अच्छा लगा क्योंकि मुझे जादा deep clean वाला factor नहीं चाहिए होता बस एतना होता है कि जो skin में imputes लगी हुई है जो dead skin cells है वो remove हो जाएं और वो वाला जो काम है यह काफी अच्छे से कर देता है और इसका plus point यह है कि यह skin friendly है और skin में monster को lock करके रखता है इससे क्या होता है कि को skin में major skin related problem नहीं होती और इसको वीक में दो तीन बार अराम से यूज़क कर सकते हो दोस्तों मेरी आपको भी advisor है कि आप इसको एक बार ज़रूर try कीजिए और इसके price की बात करूँ तो मैंने पहले ही बता दिया इसका price है 349 ठेकिन अगर अब इसको online खरीदते हो तो यह काफी discounted price पर मिल जाएगा और नीचे वीडियो डिसक्रिशन में वहाँ पर आपको इसका link भी दिया जाएगा तो दोस्तों यह test Bob Skin Science के अलविरा पील ओफ मास्क का review अमीद वीडियो को अच्छी लगी होगी इसलिए इस वीडियो को like कर देजिए जो पिकने views हैं स्वाल हैं वीडियो आपको कैसी लगी और नीचे comment दर्शन में जरूर शेयर कीज़ेगा तो जल्दी में लगें और नहीं मज़दा है वीडियो के साथ जबता के लिए जय हिंद